हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हो? मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपसे नई सब्ज़ी शेयर करने जा रही हूँ। मैंने बेसन ले लिया है थोड़ा सा, उसमें मैंने हल्दी डाल दी है, लाल मिर्च डाल दी है, धनिया पाउडर डाल दिया और नमक डाल देंगे। और तेल मैंने गर्म होने रख दिया है। इसमें हमें गर्म ऑयल डालना है थोड़ा सा, अभी तेल गर्म हो रहा है। अब इसमें तेल भी डाल देंगे दो चम्मच। फिर इसको अच्छे से मिला के हमें हल्का सॉफ्ट गूंदना है, ना ज़्यादा टाइट गूंदना है, ना ज़्यादा ढीला गूंदना है। हाथों में चिपके नहीं, ऐसा गूंदना है। फ्रेंड्स, संडे का दिन है और शाम का वक्त हो रहा है। मैं शाम को ये सब्ज़ी बना रही थी। देखिए मेरा बेसन अच्छे से गुन चुका है। अब हम इसकी छोटी छोटी गोलियाँ बना लेंगे। इसमें बेसन ज़रूर लगाना है, नहीं तो सारी गोलियाँ चिपक जाएँगी। ऐसे ही करके सारी गोली बना लेंगे हम। देखिए हमारी सारी गोली रेडी हैं फ्रेंड्स। हमने सारी गोली बना ली हैं। अब हम ऑयल भी गर्म करने रख देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है, बहुत टाइम का गर्म करने रख दिया था और एक गोली डाल के देख ली थी, वो भी अच्छे से हो गई है। और स्लो गैस पर हमें इसे फ्राई करना है। जब तक मेरी गोलियाँ फ्राई हो रही हैं, मैं कर लूँगी मसाला तैयार। इसमें ले लूँगी दो चम्मच कश्मीरी मिर्च, हल्दी पाउडर और ले लेंगे धनिया पाउडर और इसको पानी डाल के अच्छे से मिला लेंगे। ऐसा करने से सब्ज़ी टेस्टी बनती है। आप लोग भी ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। मसाला अच्छे से मिला लेंगे। आप लोग देख सकते हो इस तरीके से मिलाना है। और हमारी गोलियाँ भी गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं, आप लोग देख सकते हो। अब हम सारी गोलियों को निकाल लेंगे। अच्छे से पक चुके हैं ये। ऑयल को गर्म होने रख देंगे। अब हम ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें डाल देंगे दालचीनी और जीरा। इसको अच्छे से भून लेंगे। जीरा और दालचीनी अच्छे से भून चुका है, आप लोग देख सकते हो।
मैंने चिली कटर से प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक का पेस्ट सब पीस के रख लिया है, आप लोग देख सकते हो। और मैंने इसमें डाल दिया है कढ़ाई में। चारों चीज़ अच्छे से चिली कटर में करके रखी हैं। इसको अच्छे से चला लेंगे। मैं प्याज और हरी मिर्च को अच्छे से भून लूँगी। आप लोग देख सकते हो मेरी प्याज कुछ ज़्यादा ही रेड हो गई थी। अब मैं डाल दूँगी उसमें टमाटर। टमाटर भी मैंने चिली कटर में अच्छे से कर लिया था। देखिए मेरे टमाटर और प्याज भी अच्छे से भुन चुके हैं। अब मैं डाल दूँगी इसमें एक चम्मच नमक और मैं अब डाल दूँगी इसमें मसाला। जो मैंने मसाला तैयार करके रखा था वो भी डाल दूँगी इसे। फिर अच्छे से इसे चला लूँगी। और देखिए वेदांश साइड में खड़े होके कैसे देख रहा है। गैस के बगल में स्टूल रख के वहीं खड़े होके देख रहा है। अब इतना बड़ा तो है नहीं गैस के साइड तक पहुँच जाए, स्टूल रख के कोई डिब्बा रख के जब पहुँचता है। अब सूर्यांश इतना बड़ा है, सूर्यांश तो देख सकता है और वो वहीं साइड में खड़े होके देख रहा है क्या बनना है क्या नहीं। मैं मसाले में डाल लूँगी दो चम्मच मलाई, फिर डाल लूँगी इसमें कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी डालने के बाद बहुत टेस्टी स्वाद आएगा इसमें। हमारा मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। मसाले ने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। अब मैं डाल लूँगी इसमें एक गिलास पानी। आपकी मर्ज़ी है, एक गिलास डालना है तो एक गिलास डालिए, आधा गिलास डालना है तो आधा गिलास। जैसी आपको ग्रेवी चाहिए वैसा पानी आप डाल सकते हैं। मैंने इसमें एक गिलास पानी डाला है। अच्छे से चारों तरफ से चला लेंगे। अब पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे। पानी अच्छे से खौल जाएगा। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैं देख लूँगी पानी को खोल के। पानी भी अच्छे से खौल गया है। अब मैं डाल लूँगी इसमें सारी गोलियाँ जो मैंने बनाई थी। अच्छे से मिला लेंगे। देखिए फ्रेंड्स कितना प्यारा कलर आया है, आप लोग भी देख सकते हो। इसको भी पाँच से छः मिनट के लिए और ढक के रख देंगे। धीमी आंच पे रखना है हमें। देखिए दोनों बच्चे मेरे किचन में थे। सूर्यांश को भूख लगी थी तो बोला था मम्मी जल्दी खाना बनाइए, और वेदांश तो खड़े होके देख ही रहा है, आप लोग देख सकते हो। अब मैं बना लूँगी रोटियाँ। मैंने तवा गरम करने रख दिया है। अब डाल लूँगी इसमें धनिया। अच्छे से खौल चुकी है सब्जी। और मैं सब्जी में गरम मसाला भी डाल लूँगी। गरम मसाला डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्जी में। फिर मैं ढक के भी रख दूँगी। स्लो गैस पर धीरे धीरे पकती रहेगी।
अब मैं आ जाऊंगी रोटियां बनाने। सूर्यांश कैसे झाँक झाँक के देख रहा है। <laughs> देखिए सूर्यांश वेदांश को कैसे गोदी में ले लेगा। दोनों भाई में प्यार भी है और लड़ते भी इतना है कि एक दूसरे को मार भी देते हैं और दोनों एक दूसरे के बिना रह भी नहीं सकते, ऐसे हैं दोनों। अब मैं आ जाऊंगी रोटियां बनाने। साढ़े सात टाइम हो रहा था, जल्दी से सारी रोटियां बना लूँगी मैं। मुझे ज़्यादा रोटियां नहीं बनानी है, सूर्यांश के लिए, वेदांश के लिए और अपने लिए और मम्मी जी के लिए बस बनाऊंगी। पापा जी तो रात को ही आते हैं जब गरम गरम सेकते हैं, और सूर्यांश के पापा भी आएंगे, उनके लिए भी जब ही सेक देंगे हम लोग। फ्रेंड्स विंटर का सीज़न है, उसमें जल्दी से फ्री हो जाओ, अच्छा लगता है। फ्रेंड्स इतनी ज़्यादा ठंड हो रही है आगरे में, पूछो नहीं। दो तीन हफ्ते हो गए जब से धूप ही नहीं निकली है। और छोटे छोटे बच्चों के सर्दियों में कितने कपड़े निकलते हैं आप लोग समझ सकते हो। कहाँ सुखाएं, ऊपर भी जगह नहीं, अब नीचे लेकर डाल दो, वैसे की वैसे सुखाओ, वैसे ही कपड़े रहते हैं। देखिए मेरी सब्जी भी रेडी है। फ्रेंड्स मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा मैंने sabji kaise banaye. मुझे ज़्यादा खाना बनाना नहीं आता है, फिर भी मैं बना ही लेती हूँ, कोशिश करती हूँ बनाने की। रोटियाँ भी बना रही थी और मैं वेदांश खड़ा हुआ था उससे बात भी कर रही थी। आपको पता है वेदांश कितनी बात बनाता है। छोटे-छोटे बच्चे स्टार्टिंग में बोलना सीखते हैं और वो बातें करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। मेरा वेदांश भी बोल लेता है, पर बड़े-बड़े जो वर्ड्स होते हैं उनमें उसे परेशानी होती है, वो एकदम क्लियर तरीके से नहीं बोलता है। बातों बातों में मेरी सारी रोटी तैयार हो जाती हैं। वेदांश और सूर्यांश नीचे दादी के पास चले गए थे। थोड़ी देर पहले तो यहीं खड़े हुए थे। अब मैं उनकी खाने की प्लेट लगा दूंगी तो उनकी दादी उसे खिला देंगी। वेदांश को तो ठंडी नहीं लगती, ना तो कैप पहनता है ना सॉक्स पहनता है। सॉक्स पहना भी दूँ थोड़ी देर में उतार के फेंक देता है। और सूर्यांश भी नहीं पहनता कैप वगैरह। देखिए मैं खाने की प्लेट लगा लेती हूँ। ये बनाया था मैंने शाम को। वेदांश कैसे खड़ा है। फ्रेंड्स मेरा किचन का काम सारा ख़त्म हो चुका है। अब मैं सारे कपड़े फोल्ड कर लूँगी। मैंने आपको इससे पहले video में बताया था मैंने कपड़े नहीं धोए हैं, ये वही कपड़े हैं। मैं मायके गई थी तो मम्मी जी ने सारे कपड़े धो दिए थे मशीन से, तो ये सूख चुके थे। अब मैं सारे कपड़ों को फोल्ड कर लूँगी।
मैं कुछ भी काम करती हूँ तो वेदांश मेरे पास में वहीं बैठा रहता है और मेरे को देखता है और मेरे से बातें भी करता है, मम्मा क्या कर रही हो, ये वो बोलता जाता है। उसी के कपड़े सबसे ज़्यादा हैं, मैं उसी के कपड़े फोल्ड कर रही हूँ। और देखिए मुझसे बातें भी करती है और शैतानी भी करता है। देखिए आंखों को कैसे कर रहा है, इसको आ रही है अब नींद, पर सोएगा नहीं वो दस ग्यारह बजे से पहले नहीं सोता है। दोपहर में भी ज़बरदस्ती सुलाओ और दस ग्यारह बजे से पहले नहीं सोएगा। कितने भी कोशिश कर लो उसे अपने आप नींद आती है जब जाके सोता है। और देखिए सोफे के कवर कैसे बिगाड़ रहा है, ये शैतानी जारी रहती हैं। कोई मेरे को आवाज़ दे रहा था तो मैं वहाँ चली जाती हूँ और देखिए वेदांश मेरे सारे कपड़े बिगाड़ देता है। देखिए और देखता भी है कहीं मम्मा तो नहीं आ रही, मम्मा आ जाएंगी तो पिटाई लग जाएगी। ऐसे मेरा ये सारा काम बिगाड़ देता है, मैं कुछ भी नहीं कर पाती इसके चक्कर में। नीचे भी कपड़े गिरा देता है और पूरे सोफे पे गिरा देता है। देखिए अब हंसता भी है।
फ्रेंड्स, मैंने सारा काम कर लिया था, अभी अभी मैं फ्री हुई हूँ, खाना भी बना लिया और मैंने कपड़े भी फोल्ड करे थे, वो वेदांश ने पूरे ख़राब कर दिए हैं। और आप लोगों को मैं एक बात बताना चाहती हूँ, मैं डेली डेली video नहीं डाल पाती हूँ, दो तीन दिन छोड़ के ही डालती हूँ, क्योंकि एडिट करने में टाइम लगता है उसे। शॉर्ट video कभी-कभी डेली डाल देती हूँ, कभी-कभी एक दो दिन भी हो जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहीं एंड करती हूँ, अगली video में मिलते हैं। मेरी video अच्छी लगी हो तो subscribe करना, like करना और share करना और कमेंट्स करके मुझे बताना। Bye friends.